हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक और फैंटेसी प्रीव्यू में। मुकाबला है यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया बनाम श्रीलंका एंड ये खेला जाएगा the Ekana stadium in Lucknow. एक बहुत ही इंटरेस्टिंग मुकाबला यहाँ पे आपको देखने को मिलना चाहिए इन दोनों टीम्स के बीच एंड कुछ इंटरेस्टिंग चीजें हमने ऐड की है हमारे प्लेयर वन पेजेस में, like risk factor, opportunity factor and किन चीजों से आपको हेल्प हो जाएगी अपनी फैंटेसी टीम बनाने में। तो प्रीव्यू जरूर एंड तक देखिएगा। Remember to hit the bell icon and like button जरूर हिट करिए। मेरा विन प्रेडिक्शन ऑब्वियसली इस गेम के लिए ऑस्ट्रेलिया है, इवन दो थोड़े आउट ऑफ रंग लगे हैं अब तक, बट मुझे लगता है कि काफी स्ट्रॉन्ग टीम है एंड इस गेम में कमबैक काफी लाइकली है। आप अपने स्मॉल लीग्स खेल सकते हो। MyMaster11 एक बहुत बड़ा गिव अवे चल रहा है वहां पे, वो मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा बाद में, बट अभी के लिए चलते हैं आगे के प्रीव्यू की तरफ। याद रखिए कि to join us at the rate fantasy cric pro on Twitter and Telegram, सारे फाइनल टीम्स अपडेट सब कुछ आपको वहीं पे मिलेंगे एंड दोनों Twitter एंड टेलीग्राम के लिंक्स है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहीं से जुड़ेगा ताकि आप सही चैनल पे जुड़ पाए। अब चलते हैं आगे की तरफ। पहले चलते हैं वेदर रिपोर्ट की तरफ। क्लियर सनी वेदर एक्सपेक्टेड, तो एक पूरा मुकाबला यहाँ पे आपको देखने को मिलना चाहिए इन दोनों टीम्स के बीच। एंड एक बहुत बड़ी मिस्ट्री थी, वो थी पिच की, जो लास्ट गेम में थोड़ी तरीके से आपको रिवील कर दी गई थी। तो जो लास्ट गेम हुआ था वो था on pitch number 4 and pitch number 4 जो थी एक अच्छी बैटिंग पिच थी। ऑस्ट्रेलिया एंड साउथ अफ्रीका के बीच वो वाला गेम हुआ था। तो ध्यान से सुनिएगा, अगर पिच नंबर 4 पे गेम होगा तो क्या दो चीजों के बारे में याद रखना है। थोड़ा सा डिफिकल्ट टू स्टार्ट है, एक बार आप सेटल इन हो जाओ तो आप शॉट्स अच्छे से खेल पाओगे। सेकंड चीज, अंडर लाइट्स उस पिच पे थोड़ी बहुत निप भी थी, तो इस बात का ध्यान रखिएगा कि थोड़ी मूवमेंट भी हो सकती है on pitch number 4 in the second innings. But अगर अलग पिच यूज की जाती है तो मे बी थोड़े अलग कैरेक्टरिस्टिक्स हो, तब पिच रिपोर्ट पे ज्यादा ध्यान रखिएगा। बट ऑल इन ऑल जो पहला गेम हमने यहाँ पे देखा, एक काफी बैलेंस पिच थी for batters, spinners and overall I think good value all sides. ऐसा नहीं था कि एक 400 वाली पिच थी, बट ऐसा भी नहीं था कि एक 200 या 250 वाली पिच थी। तो एक बैलेंस मुकाबला यहाँ पे आपको देखने को मिलना चाहिए between the bat and the ball. And squad news, बहुत सारी इंपॉर्टेंट न्यूज है यहाँ पे। पथिराना रूल्ड आउट है नेक्स्ट टू गेम से, शनाका रूल्ड आउट है फ्रॉम द वर्ल्ड कप, नए कप्तान है श्रीलंका के Kusal Mendis and Travis Head is expected to join back for Australia but from Thursday. तो ये वाला गेम ऑब्वियसली ट्रेविस हेड नहीं खेलेंगे ऑस्ट्रेलिया के लिए। एक्सपेक्टेड प्लेइंग 11 की बात की जाए तो काफी सिमिलर 11 में एक्सपेक्ट कर रहा हूँ यहाँ पे श्रीलंका के लिए, एक्सेप्ट फॉर द फैक्ट कि पथिराना एंड शनाका नहीं रहेंगे, तो शनाका की जगह पे आ सकते हैं या तो दुशान हेमंता या चमीका करुणारत्ने। एंड जो पथिराना वाला स्लॉट है वहां पे आ जाएंगे रजीता या लहिरू कुमारा। आई होप लहिरू कुमारा को मौका मिले, काफी हैवी बॉल डालते हैं तो इम्पैक्ट उनका बन सकता है। ऑस्ट्रेलिया की बात की जाए तो may be Carey and Inglis में वापस वो स्विच हो, बट लास्ट गेम में हमने जो देखा इंग्लिश पे भरोसा दिखाया गया था एंड प्रॉब्ली एक आध और गेम उन्हें खिलाया जाएगा एंड अगर अच्छे से खेलें तो आगे और मौका दिया जाएगा उन्हें। Remember to sign up on MyMaster and Exchange22, दोनों पे हमारा Refer Code है FCP, तो वही से जुड़ेगा ताकि आपको बेस्ट ऑफर्स मिल पाए इन दोनों ऐप्स पे। एंड दोनों ऐप्स के लिंक्स हैं इस Video के डिस्क्रिप्शन में, तो जल्दी से जाके अभी के अभी साइन अप करिए। फिर अगर ऐप पसंद आए तो डिपॉजिट करिए, नहीं पसंद है तो अनइंस्टॉल का ऑप्शन हमेशा आपके पास है। अब चलते हैं टीम ऑस्ट्रेलिया की तरफ एंड समझते हैं कौन है उनके इंपॉर्टेंट प्लेयर्स इस मुकाबले के लिए। पहले player David Warner, I think अच्छी वैल्यू आपको दे सकते हैं यहाँ पे। पावर प्ले में एक बड़ा थ्रेट होगा उनके लिए Maheesh Theekshana as off spinner उनको अर्ली परेशान करते हैं। डोंट बी सरप्राइज अगर दूसरे एंड से धनंजय डिसिल्वा भी आ जाए। अब fantasy value slash opportunity meter का क्या मतलब है कि जो प्लेयर उस गेम में खेल रहा है उनका फैंटेसी वैल्यू के किस स्केल पे, अब जो ज्यादा ग्रीन आपको दिख रहा है यहाँ पे towards the right and white space कम है, मतलब हम ज्यादा फैंटेसी वैल्यू एक्सपेक्ट कर रहे हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे हो कि 70 टू 80% बार यहाँ पे भरा हुआ है, मतलब डिसेंट फैंटेसी वैल्यू एक्सपेक्ट कर रहे हैं। बैटिंग ओपन कर रहे हैं तो बैटिंग के साथ उनका अच्छा मौका है। प्लस इस बात का ध्यान रखिए कि डेविड वार्नर हर गेम में अच्छे खासे खासे कैचेस भी ले जाते हैं। अगर आप प्रैक्टिस गेम्स देखो, लास्ट कुछ गेम्स देखो, हर गेम में एक आध कैच वो ले लेते हैं, तो फैंटेसी वैल्यू अच्छी है। एंड जो दूसरा आपको यहाँ पे दिख रहा है रिस्क मीटर, अब बैटर्स के लिए रिस्क मीटर जितना कम हो उतना अच्छा, क्योंकि रिस्क मीटर का क्या मतलब है कि स्टार्टिंग में अपने इनिंग्स के वो कितने बड़े-बड़े शॉट्स खेलने जाते हैं। अब जब एक बैटर कम बड़े शॉट्स खेलने जाता है at the start of the innings, वो हमारे लिए फैंटेसी पर्सपेक्टिव से बहुत अच्छा बात होता है, क्योंकि क्या हो जाता है कि बैट्समैन अपना समय लेके खेलता है, एरियल शॉट्स कम खेलता है एंड अपना विकेट कंसीड करने का मौका उनका थोड़ा वहां कम हो जाता है, which is good for us from fantasy perspective, क्योंकि वो सिंगल डबल ले लेके पॉइंट्स बटोर लेगा। तो हेंस इन, इन बातों का ध्यान रखिए, risk meter the lesser the better for the batter and जितना हाई हो फॉर द बॉलर उतना बेटर। फैंटेसी वैल्यू ऑब्वियसली दोनों के लिए जितनी अपॉर्चुनिटी बैटर या ऑलराउंडर या बॉलर को ज्यादा मिले उतना ही अच्छा हम सबके लिए। तो I think good pick for this game David Warner, अगर स्पेशली वो ओपनिंग स्पेल खेल कर निकाले। मिचेल मार्श की बात की जाए तो ऑब्वियसली स्पिन के सामने कुछ तकलीफें हैं। लास्ट गेम में in front of the seaming ball भी कुछ खास नहीं कर पाए थे। अब इनकी जो फैंटेसी वैल्यू है इस गेम में ठीक ठाक है, बट इनके साथ एक बात ध्यान रखिए कि हमेशा स्टार्ट से काफी हाई रिस्क के लेते जाते हैं, जिसकी वजह से अपना विकेट काफी बार कंसीड कर चुके हैं। इनके साथ हमने देखा है कि कुछ अच्छी खासी, खासी कैमियोज ये खेल लेते हैं एट द स्टार्ट, बट बड़ा स्कोर कन्वर्जन में उन्हें तकलीफें होती है। तो hence Mitchell Marsh I think is a 50-50 pick for me in this game. Steve Smith आप देख सकते हो रिस्क मीटर काफी कम है, पिच भी इनके लिए सूटेबल है, फॉर्म भी इनकी सूटेबल है एंड फैंटेसी वैल्यू बहुत अच्छी है। अपना समय लेके खेलते हैं, रिस्क कम लेते हैं एंड प्लस एक आध कैच आपको लेकर दे देंगे and top class batter in the world, so I don't think too much doubt.
फिर आते हैं मानस लबुस्कैग्ने की तरफ। इनका ट्रायल होगा स्पिन के सामने। अब वाइल्ड कोई ऐसा स्पिनर नहीं है जो बॉल इनसे अवे ले जाए अनलेस दुशान हेमंता खेलते हैं, तो वो हिसाब से इनकी फैंटेसी वैल्यू थोड़ी ठीक ठाक हो सकती है। प्लस ये लेग स्पिन भी डाल सकते हैं अगर रिक्वायर्ड हो, बट पहले कुछ गेम्स में नहीं डाला इन्होंने, सो I don't know अगर यूज किए जाएंगे कि नहीं, बट रिस्क ज्यादा नहीं लेते ये अपना at the start of the innings, तो वो हिसाब से एक ठीक ठाक पिक ये बन जाते हैं। जीएल में तो बिल्कुल ट्राई करूंगा। ग्लेन मैक्सवेल आप देख सकते हो यहाँ पे फैंटेसी वैल्यू का मीटर फुल है। क्यों? क्योंकि आपको बैटिंग से भी मौका देंगे, बॉलिंग के साथ भी इनके अच्छे खासे ओवर्स लास्ट गेम में पूरे दस ओवर करके गए एंड साथ साथ में फील्ड में भी हॉटस्पॉट्स में रहते हैं, तो वो हिसाब से इतनी सारी जगहों पे इन्हें अपॉर्चुनिटी मिल रही है कि ऑब्वियसली एक बहुत अच्छी पिक बन जाते हैं। एंड ऑब्वियसली आप रिस्क की बात करो तो बैटिंग के साथ के तो ये अच्छा खासा रिस्क लेते हैं, हर बॉल काफी समय शॉट खेलने को जाते हैं, बट क्योंकि इतने डिपार्टमेंट से वैल्यू देते हैं आपको बेस टीम से ड्रॉप करके बिल्कुल भी यहाँ मतलब नहीं बनता। आप इन पे रिस्क कब ले सकते हो? ग्रैंड लीग में, जब आपको लग रहा है कि पिच थोड़ी स्लो हो एंड वो हर shot off the bat six के लिए ना जाए, बट फिर भी वो आके बॉल के साथ ऐसी पिच पे कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। तो all in all a risky drop, specially क्योंकि ये टीम के सेकंड स्पिनर है। फिर चलें एलेक्स कैरी की तरफ। रिसेंट फॉर्म कुछ खास नहीं लगा। अब या तो ये खेलेंगे या तो खेलेंगे इस स्लॉट में जॉश इंग्लिस। अब जॉश इंग्लिस खेलते हैं तो फिर भी जीएल में ट्राई करने लायक होगा, एज कभी कभार ये क्विक फोर्टी फिफ्टी रन मार के जा सकते हैं। सिर्फ एक और प्रॉब्लम इनकी ये है कि काफी रिस्क लेके खेलते हैं एंड स्पिन के सामने ये पकड़े जा सकते हैं, but all in all boundary bonus points आपको ठीक ठाक मिल सकती है, plus wicket keeping points always a plus with either of Josh Inglis और एलेक्स कैरी। फिर चले मार्कस स्टोइनिस की तरफ। I think ये इनका होम ग्राउंड है। लास्ट गेम में कुछ खास बॉलिंग नहीं मिली, आज हमने देखा ऑस्ट्रेलिया ने अपने मेन बॉलर्स को ज्यादा प्रेफर किया, मैं वही एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। अब ये ऐसे टाइप के प्लेयर है कि अगर इन्हें अपना समय मिलता है तो ये स्टार्टिंग में ज्यादा रिस्क नहीं लेते, बट ज्यादातर समय इनकी जो एंट्री पॉइंट होती है तब होती है जब टीम की बैटिंग सेट हो एंड इन्हें आके इनिंग्स फिनिश करनी पड़ती है, तो वो हिसाब से ऑब्वियसली एक रिस्की पिक बन जाते हैं। बट ऑल इन ऑल मुझे लग रहा है कि अगर ये कल एज फिफ्थ या सिक्स बॉलर खेले, मेरे हिसाब से एक अच्छी पिक बन सकते हैं। कोई भी इनके अगेंस्ट बॉल नहीं टर्न करेगा, तो वो हिसाब से कुछ बड़ी हिट्स आपको दिख सकती है in the lower order, as Sri Lanka के पास कोई भी डेथ बॉलर नहीं है, स्पेशली क्योंकि पथिराना नहीं खेल रहे। So I think a strong pick for you to consider tomorrow Marcus. फिर चलें पैट कमिंस की तरफ। I think अच्छी खासी फैंटेसी वैल्यूज हमने लास्ट गेम में देखा कि विद the bat भी ठीक ठाक कंट्रीब्यूशन किया था इन्होंने, बट इनका रिस्क मीटर लो क्यों है? एज हमने देखा है कि ज्यादातर समय ये डेथ में आते नहीं बॉलिंग करने, तो वो हिसाब से थोड़े डिफेंसिव फेजेस में यूज करते हैं अपने आप को, एंड वहां पे जो विकेट टेकिंग अपॉर्चुनिटी है वो कम हो जाती है। तो वाइल ये ओवर ज्यादा डालें, जरूरी नहीं है कि विकेट ज्यादा लें, but I think fantasy value ठीक ठाक है, इस बैट के साथ भी कंट्रीब्यूशन आपको मिल सकता है इनके साथ। And remember to use the Exchange22 leader board app का लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, एंड हमारा Refer Code है FCP।
फिर चलें आगे की तरफ। याद रखिए कि Exchange22 भी एक no GST no TDS app है, सो इंश्योर कि आप पूरा बेनिफिट उठाएं। यहाँ पे मिचेल स्टार्क रिस्क मीटर भी फुल है, फैंटेसी वैल्यू भी फुल है। क्यों? क्योंकि इनकी जो टाइप की बॉलिंग है वो श्रीलंका को भी परेशान कर सकती है, तो Matchups के हिसाब से श्रीलंका के लिए खराब and good fantasy value plus risk meter high है एज ये डालते हैं in the power play and in the death along with एक दो overs in the middle phase. तो हर फेज में वो अटैकिंग फेज में डाल रहे हैं, या तो बहुत रन खाएंगे या तो विकेट्स लेके देंगे आपको, तो वो हिसाब से एक बहुत अच्छी पिक बन जाते हैं। बिल्कुल मेरी बेस टीम में रहेंगी ये। एंड फाइनली जॉश हेजलवुड, अब ये कुछ ओवर्स डेथ में डालते हैं बट जरूरी नहीं है। कभी कभार क्या होता है इनका एक ओवर खराब हो जाता है तो फिर पैट कमिंस आ जाते हैं, तो इनके एंड पैट कमिंस के बीच वो डेथ ओवर्स ज्यादातर डिस्ट्रीब्यूट हो जाते हैं। हेंस इनका risk meter somewhere in the middle है एंड फैंटेसी वैल्यू भी मैं कहूंगा ठीक ठाक है, not over the top. But Sri Lanka ऐसी टीम है जहां आप प्रेफर करोगे कि आप ज्यादा पेसर्स लेके जाओ एंड मैं एटलीस्ट वही स्ट्रैटेजी के साथ जाऊंगा अनलेस ऑस्ट्रेलिया बॉल सेकंड, क्योंकि फिर इनकी जो वैल्यू है ज्यादा बढ़ जाएगी एज फिर बॉलिंग सेकंड में इनकी रिस्क मीटर बढ़ जाएगी, एज फिर ये यूज होंगे इन द मिडिल ओवर्स जब श्रीलंका के ज्यादा रन नहीं बने होंगे in front of pace, and फिर विकेट्स किसको जाएंगे, वो जाएंगे एडम जैम्पा को। तो इस बात का ध्यान रखिएगा, Adam Zampa while bowling second can be big value proposition for you. And ये हुई ऑस्ट्रेलियन टीम की बात, Cameron Green unlikely to play. अब चलते हैं टीम श्रीलंका की तरफ एंड फिर बनाएंगे हमारी आज की फैंटेसी टीम। पाथुम निसंका एक ठीक ठाक पिक, अपना समय लेके खेलते हैं, रिस्क मीटर इज डाउन क्योंकि अपना समय लेते हैं, थोड़ी स्टेबल फैंटेसी वैल्यू है। जीएल टीम में बिल्कुल रोटेट कर सकते हो अगर आपको लास्ट स्लॉट पे कंफ्यूज है, आपको कोई चाहिए जो 25-30 पॉइंट्स आपको आराम से दे पाए even on his bad days. Kusal Perera बहुत ज्यादा रिस्क ले, लेके खेलते हैं भाई, ये तो हर बॉल आपने देखा होगा in the first few games shot पे शॉट मारने गए बट ज्यादा लगी नहीं इनकी शॉट्स। आई होप कि अच्छा कर जाए, मेरे लिए एट वन पॉइंट काफी फेवरेट खिलाड़ी थे बट कुछ खास इनका फॉर्म नहीं रहा है ऑफ लेट। जीएल में रोटेट कर सकते हो, बेस टीम में लेके पॉइंट नहीं बनेगा। कुसाल मेंडिस बहुत अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं बट अगर आपने देखा होगा जो दोनों इनिंग्स में इन्होंने खेला अगेंस्ट साउथ अफ्रीका, इनको पहले ही बॉल पे एक रिप्रीव मिला था, अंपायर ने आउट दिया था, फिर नॉट आउट हो गए थे। अगेंस्ट पाकिस्तान ये ड्रॉप हुए थे दो बार बिलो 20 या 25 रन, तो दोनों जो इनिंग्स है वहां पे ये हाई रिस्क अप्रोच की वजह से इन्होंने मौके दिए हैं। तो ऐसा मत सोचिए कि मौका वो जल्दी नहीं आएगा, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया की bowling attack, pace attack is much better than these first two teams. I will not be surprised अगर ये जल्दी आउट हो जाए। तो वाइल फैंटेसी वैल्यू अच्छी है, फॉर्म इनकी अच्छी है, प्लस विकेट कीपिंग भी कर सकते हैं अगर सदीरा नहीं करें, बट इन इनका रिस्क एक हाई होगा। तो पॉसिबल है अगर आपको लग रहा है एक जल्दी विकेट चली जाए तो सदीरा को आप बिल्कुल ट्राई कर सकते हो। सदीरा समर विक्रमा थोड़ा अपना समय लेके खेलते हैं, ये ऐसे नहीं है कि स्टार्टिंग से रिस्क ले, लेते जाएं। एंड याद रखिए कि अगर श्रीलंका की एक दो विकेट जल्दी गिर जाएं तो फिर इनके पास ऑप्शन भी नहीं है, फिर वो स्टार्टिंग से वो रिस्क ले भी नहीं सकते। तो आई थिंक ठीक ठाक फैंटेसी वैल्यू है, लास्ट गेम में हंड्रेड मार के आ रहे हैं, तो फॉर्म के हिसाब से और क्या ही चाहिए आपको।
रिमेंबर कि MyMaster11 पे एक इन्वेस्टमेंट लीडर बोर्ड चल रहा है, यहाँ पे कुछ टॉप प्राइजेस आपको क्या करना है, ज्यादा से ज्यादा लीग ज्वाइन करनी है एंड आपकी इन्वेस्टमेंट काउंट हो जाएगी एंड आपकी रैंकिंग इंप्रूव होती जाएगी। ये पॉइंट्स लीडर बोर्ड अगर आपको ज्यादा इन्वेस्ट नहीं करना बट फिर भी कुछ बड़े प्राइजेस जीतने हैं तो आप क्या करो, जो ग्रैंड लीग है MyMaster11 पे वहां आप जाके जुड़ जाइए एंड ज्यादा से ज्यादा टीम्स बनाइए। जो भी टीम का बेस्ट पॉइंट्स होगा इन द मैच उन टीम का पॉइंट्स गिना जाएगा इन द लीडर बोर्ड। तो ज्यादा से ज्यादा टीम्स बनाइए, अप टू थर्टी टीम्स आप बना सकते हो एंड फाइव परसेंट बोनस कैश आप यूज कर सकते हो पर टीम पे by signing up with the link in the description of this video. So जल्दी से जाके साइन अप करिए। चरित असलंका आई थिंक एक बहुत अच्छे प्लेयर है, पेस भी अच्छा खेल लेते हैं एंड एक अच्छी फिनिश दे सकते हैं। ग्रैंड लीग में इन्हें ट्राई करूंगा, अनलेस पिच बहुत स्लो है फिर ये आके ऑफ स्पिन भी डाल सकते हैं। फिर बात करते हैं धनंजय डिसिल्वा की। इनकी ऑफ स्पिन काफी वैल्यूएबल है बट प्रॉब्लम क्या है, विद द बैट काफी लो आते हैं एंड हमने देखा इन द लास्ट कुछ गेम्स इनके जो ओवर्स है शनाका के साथ शेयर हो गए। अब ये गेम में इनके ओवर शेयर होते हैं, कौन से सिक्स बॉलर खेलते हैं, उन सारी बातों पे चीजें डिपेंड करेंगी। सो, अभी के लिए मेरे लिए एक ठीक ठाक पिक है, मेरे बेस टीम में जगह ढूंढ लेंगे एज एक एक्सपीरियंस प्लेयर है and with Shanaka going out इन पे रिस्पॉन्सिबिलिटी काफी बढ़ जाएगी। बट विद द बैट प्रॉब्लम क्या है कि ये आके स्टार्टिंग से ही शॉट्स खेलने जाते हैं, तो मे बी आपको फैंटेसी वैल्यू इनसे कभी कभार कम मिले, बट आई थिंक फिर भी अपने वर्स्ट दिनों पे भी ये तीस चालीस पॉइंट देकर ही चले जाते हैं। चमिका करुणारत्ने, आई थिंक इस प्लेयर को मैंने एक पॉइंट तक काफी हाइप भी किया एज मुझे लगता है काफी वैल्यूएबल है। जिस तरीके इनके चेंजअप्स है not easy to pick. I know उनका रिसेंट फॉर्म नहीं रहा है एंड प्लस इन पे एक बैन भी लगा था, बट जिस तरीके की बैटिंग करते हैं लोअर ऑर्डर में आके कुछ हिट्स भी मार सकते हैं एंड टेक्निकली भी साउंड है। तो अगर ये खेलते हैं डोंट बी सरप्राइज अगर इन्हें मेरी टीम में जगह मिल जाए, स्पेशली अगर ये फिफ्थ या सिक्स्थ बॉलर हैं कल के गेम के। दुशान हेमंता एक ठीक ठाक पिक है। दुनित वेल्लालगे काफी शार्प डाला है इन्होंने, बट प्रॉब्लम क्या है इनके साथ कि ज्यादा मिडल ओवर्स में यूज होते हैं, तो इनकी जो यूजेज है थोड़ी सी डिफेंसिव है, but against a team like Australia मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि इन्हें विद द बैट भी मौका मिलना चाहिए। तो ओवरऑल आई थिंक फिर भी मेरे बेस टीम में एक जगह ढूंढ लेंगे एज ऑस्ट्रेलिया अब काफी राइट हैंडर्स के साथ खेल रही है। महेश तीक्षणा ऐसे प्लेयर हैं जो राइट हैंडर हो या लेफ्ट हैंडर हो, इन्हें खास फर्क नहीं पड़ता, ये आके अपना काम कर जाते हैं। थोड़ा अपना फ्लो ढूंढने में समय ले रहे हैं। हमने देखा कि पाकिस्तान के सामने उतना इम्पैक्ट नहीं रहा, फिर भी काफी इकोनॉमिकल थे। सो आई थिंक ऐसी पिच पे अगर थोड़ा सा भी इनको वैल्यू मिला तो ये काफी डेंजरस बन सकते हैं। फिर चलते हैं कासुन रजीता की तरफ। अगर ये खेलते हैं आई थिंक ठीक ठाक वैल्यूबल हो सकते हैं। सेकंड बॉलिंग में आप इन्हें ट्राई कर सकते हो अगर आपको लग रहा है कि थोड़ा सा निप अराउंड होगा, he will be your man for that specific scenario. Dilshan Madushanka similar asset, थोड़ी मूवमेंट होगी तो ये आपको हेल्प दे सकते हैं। एल से एक ठीक ठाक पिक है। Matheesha Pathirana unlikely to play in this game, just in case अगर वो न्यूज फेक है अबाउट हिज इंजरी एंड अगर ये खेलते हैं फर्स्ट बॉलिंग में मैं इन्हें ट्राई करूंगा।
फिर चलते हैं लहीरू कुमारा की तरफ, लास्ट पिक फ्रॉम here. एक हैवी बॉल डालते हैं एंड ऑन अ लेंथ डालते हैं। I think GL में आप इन्हें बिल्कुल ट्राई कर सकते हैं। ऐसे टाइप के बॉलर है कि बहुत हाई पेस है, तो अपने दिन पे या तो ये 3-4 विकेट लेके जाएंगे या तो 80-90 रन खा के जाएंगे, ऐसे ही टाइप के बॉलर हैं। Dimuth Karunaratne very unlikely to play in this game. Matchups की बात करें, David Warner versus Dhananjay de Silva 37 और 60 एंड 4 बार आउट हुए हैं। सो don't be surprised अगर यहाँ पे डेविड वार्नर के सामने आ जाते हैं Dhananjay de Silva in the power play. Theekshana भी एक बार आउट कर चुके हैं। मिचेल मार्श वर्सेस वेल्लालगे 2 बार आउट हुए हैं, वापस वहां पे स्ट्राइक रेट खराब है। एंड मानस लबुस्कैग्ने को भी 2 बार ले गई हैं एंड स्ट्राइक रेट वहां पे भी काफी खराब है। वाइल कुसाल परेरा आउट हुए मिचेल स्टार्क को 3 बार, again at a poor strike rate. तो ये जो बैटर्स हैं आपके रेड रेडार पे होने चाहिए एंड इन पे आप जीएल में तो बिल्कुल रिस्क लीजिए, चाहे आप स्मॉल लीग्स में बेस टीम में लो या नहीं। अब बनाते हैं हमारी आज की बेस टीम। तो बेस टीम के पहले इंश्योर कि आप सब ये फ्री कॉन्टेस्ट ज्वाइन करें। अब भी के अभी 2 टीम्स बनाओ, ये फ्री कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर लो। होपफुली जो 5000 का फर्स्ट प्राइज है वो FCP फैमिली में ही बना रहे। अब बनाते हैं हमारी आज की टीम। कीपिंग सेक्शन से जो स्ट्रेट फॉरवर्ड सिंपल पिक है कुसाल मेंडिस, मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ क्या सिनेरियो में आप उन पर रिस्क ले सकते हो। जो स्ट्रेट फॉरवर्ड बैटर होंगे वो होंगे स्टीव स्मिथ। उसके अलावा डेविड वार्नर लास्ट गेम में कुछ खास नहीं कर पाए एंड उनके Matchups में ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ। मे बी एक वर्दी रिस्क को हम बाकी पिक्स ले लेते हैं, फिर डिसाइड करते हैं इन्हें लेना या नहीं। ऑलराउंडर से मैक्सवेल, धनंजय डिसिल्वा, ये दोनों बिल्कुल मेरी टीम में रहेंगे अलॉन्ग विद दुनित वेल्लालगे। मार्कस स्टोइनिस एक 50-50 पिक है, अगर आपको लेना है आप ले सकते हो। अभी के लिए मैं बॉलर्स ले लेता हूँ। मिचेल स्टार्क, जैसे मैंने कहा मैं सारे ऑस्ट्रेलियन पेसर्स एंड तीक्षाना को बैक करूंगा इस मुकाबले में। So Mitchell Starc, Josh Hazlewood, Pat Cummins and Maheesh Theekshana, ये सारी मेरी टीम में रहेंगे। तो जो मेरे जीएल रोटेशंस भी होंगे इन 9 प्लेयर्स के अराउंड रोटेट करेंगे एंड फिर जो बाकी 2 प्लेयर्स हैं उनको मैं based on the toss and scenario लूंगा। तो अभी के लिए मुझे लगता है कि यहाँ पे स्टोइनिस एक ठीक ठाक चॉइस बन सकते हैं, क्योंकि जैसे मैंने कहा with the bat and with the ball मुझे वैल्यू दे सकते हैं एंड एक जो सेफ पिक बन जाते हैं बेस्ड ऑन नंबर ऑफ जो कैचेस देंगे, जिस टाइप की बैटिंग अप्रोच है, ज्यादा रिस्क नहीं लेते, वो है डेविड वार्नर। तो हेंस अभी के लिए उनके साथ जा रहा हूँ। थोड़ा रिस्की लेना है आपको तो आप मिचेल मार्श के साथ भी जा सकते हो, वो आपको विद द बॉल भी कुछ ओवर्स करके दे सकते हैं, स्पेशली अगर स्पिन कम हो रहा हो तो वहां पे उनके ओवर्स बढ़ जाएंगे एंड मैक्सवेल के ओवर्स घट जाएंगे। बट अभी के लिए मेरे हिसाब से जो बेस्ट कैप्टनसी चॉइस है वो है मैक्सवेल, क्योंकि जितने ओवर्स डाल रहे हैं वो plus batting and catching, I think even on his worst day 30-40 points आपको आराम से मिल जाएंगे। एंड वाइस कैप्टन मेरे लिए होंगे स्टीव स्मिथ, इस क्लास खिलाड़ी है एंड जैसे मैंने कहा कि राइट हैंडर्स के सामने कुछ खास थ्रेट्स में भी ना हो कल, एज वेल्लालगे बॉल उतना टर्न नहीं करते। So I think Steve Smith can be really good choice tomorrow. ये मेरी अभी तक की बेस टीम, कुछ चेंजेस हुई तो वो मैं आपको बता दूंगा on Telegram. And as far as अब चलते हैं डिस्कस करने की कौन से वो जीएल ऑप्शंस है। सम, सदीरा समर विक्रमा, जैसे मैंने कहा फर्स्ट बैटिंग में तो बिल्कुल ट्राई करने लायक। Mitchell Marsh definitely worth trying in both scenarios. Marnus Labuschagne while batting first, Pathum Nissanka while batting first and Kusal Perera just एक दो जीएल टीम में आप ट्राई कर लेना, कुछ गट फील है उन पे, कभी कभार वो चल जाते हैं। ऑलराउंडर्स की बात की जाए तो जो मेन प्लेयर्स उन्हें मैं ऑलरेडी कवर कर चुका हूँ। चमिका करुणारत्ने अगर पहली बॉलिंग करते हैं, अगर फिफ्थ या सिक्स्थ ऑप्शन है तो उस केस में उन्हें ट्राई करिएगा। Adam Zampa while bowling second, बिल्कुल फिर तो मेरी बेस टीम में भी ये जगह ढूंढ लेंगे, मैं एक और ऑस्ट्रेलियन प्लेयर को, बॉलर को वहां कैसे भी फिट कर लूंगा। And bowling first Dilshan, bowling first and maybe even bowling second if the pitch is the same, Dilshan Madushanka and Kasun Rajitha in grand leagues, बिल्कुल इन दोनों को ट्राई करिएगा। तो ये रहे मेरे आज के जीएल ऑप्शंस यहाँ पे। अब देखते हैं कि कौन से high select drop risk bombs and low select dark horse picks हैं आप सबके लिए। तो low select dark horse picks की बात की जाए, महेश तीक्षणा ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ क्यों, एंड जैम्पा, धनंजय डिसिल्वा जब वो सेकंड बॉलिंग कर रहे हैं आई थिंक बहुत वैल्यूएबल बन सकते हैं। High select drop risk bomb David Warner and Kusal Mendis. अगर आप सोच रहे हो कि क्यों ये वर्दी रिस्क बन जाते हैं तो मैचअप सेक्शन देखिए एंड प्लेयर वन पेजर देखिए, आप समझ जाओगे उससे। Grand league CVC options, bowling second DDS and I think even Zampa valuable there. Batting second, bowling first Josh Hazlewood and in both scenario Steve Smith, Mitchell Starc and Glenn Maxwell. तो ये रहे मेरे आज के Grand League Options. इंश्योर कि आप सब MyMaster11 पे साइन अप कर लो and join us at the rate fantasy cric pro. जो भी फाइनल टीम्स अपडेट सब कुछ आपको वहीं पे शेयर कर दूंगा मैं। Exchange22 पिक्स की बात की जाए तो करेंटली यहाँ पे दिख रहा है कि लाइव हो चुका है, तो Exchange22 पिक्स की अभी हम अभी ही डिस्कशन कर लेते हैं। तो ऑस्ट्रेलिया की बात की जाए, I think Josh Hazlewood if bowling first at 47 is very valuable. Adam Zampa while bowling second at 48 and Marcus Stoinis I think 37 पे थोड़े स्टील डील बन सकते हैं, स्पेशली अगर पहले बैटिंग करते हैं। श्रीलंका की बात की जाए तो धनंजय डिसिल्वा एक ठीक ठाक पिक लग रहे हैं एट 42 एंड उसके अलावा महेश तीक्षणा एट 40 एक काफी अच्छी पिक है। अगर आप पे ये ऐप पे नए हो एंड पहले आपने साइन अप नहीं किया तो आप साइन अप कर सकते हो with the link in the description. आपको रुपीज फिफ्टी रियल कैश मिलेगा जिससे आप बिना डिपॉजिट के खेल सकते हो। तो इंश्योर आप अभी डिपॉजिट आप इंश्योर आप अभी साइन अप कर लें एंड जल्दी लाइक बटन हिट करिए। जल्दी मिलेंगे एक और प्रीव्यू के लिए। Remember to like, comment, share and thank you so much for tuning in and thank you so much for all your support.